कि बिस्मिंत्र तर्टर जो उट्यान टॉपिक है। एक्सक्रीशन इन्रेऍ कि रिप्रिजन टिटीव नीमल पे लिख सकते थे हम日本 पर रिप्रिजन्टेटिव एनिमल क्यों लिखा अगर आपको याद हो किंग्डम एनिमीलिया के अंदर जब आपने डिफरंट जो है वो और्गनिजम के ग्रूप स्टडी किये उनमें डिफरंट जब उनकी क्लासिज उनके ओर्डर उनके फाइलम डिसकस किये तो बैटे हर ग इंबर हैं उनका उसकी स्टडी करेंगे तो डैट इसकार्ड रिप्रिजन्टेटिव एनिमल्स किसी ग्रूप में से मिसाल के तोर पे जो है वो एक क्लास है या पुरा स्कूल है उस स्कूल में डिफरंट क्लासिज उनक्लासिज में से जो हमारे पास मॉनिटर बनते हैं ठीक यहां पर जो जो जानदार जो जो एनिमल हम पढ़ेंगे वो अपनी पूरी क्लास की रिफलेक्शन दे रहा होगा कि मेरी और मुझ से रिलेटिट जितने जानदार हैं उनकी जो है वो किस किसम का उनका एक्सक्रीटरी सिस्टम है तो वन बैवन हम डिसकस करते हैं हमारे पास नाइडेरियन है क्या है अब नाइडेरियन है कौन से फाईलम से बिलोंग करता है हाईडे जो जो और क initiatives एक्ष़ए क्वरी प्रेश वाटर कहां पर रहते हैं यह फ्रेष वाटर हंविटेट में रहते हैं हाईड़ा को पानी का सांप पी कहा जाता है क्या यह और जाता है प फ्रेश वाटर में कहा रहता है फ्रेश वाटर में हमने बात जो करनी है वो ना कि सुसिया डिसक्स करनी है हमने बताना है कि इसमें एक्सक्रीशन का प्रॉसस कैसे होता है हम कहते हैं कि हाइड्रा के अंदर असल बात जो है इसके पास डू नौट डस नौट कंटेन इसके पास क्या नहीं होता, क्या नहीं होता? हाइड्रा के पास कोई specialized electrically system मुझोद नहीं होता कोई भी excretory organ नहीं है, नहीं है, हाइड्रब के अगर आपको बॉड़् याद हो तो आपने पढ़ा था क्या है हाइड्रा की बॉड़ी कैसी होती है? वेज लाइक कैसी होती है वेज लाइक बॉड़ी होती है ठीक है और यहां पर आपने इसके टेंटिकल्स वगएरा भी पढ़े थे ठीक है अब हमने कहा कि इसकी जो एक्सक्रीशन है वो कहां से होती है इसकी जो बिटे एक्सक्रीशन है वो इसकी जैनरल सर्फेस से होती है कहां से होती है जैनरल सर्फेस से अगर आपको इसकी रैस्पारेशन याद हो तो रैस्पारेशन ऑक्सीजन जो हमने इसको दी थी वो चैप्नबर 13 में आपने डिसकस की थी तो वो भी कहां से लिया करता थ यह अपनी जनरल सर्फेस से कहां से लिया करता था जनरल सर्फेस से ठीक है तो इसलिए हम कहते हैं कि हाइडरा के पास कोई specialized excretory system तो मुझूद जैसे हमारी बॉड़ी में well developed excretory system है kidneys वाला ठीक है urinary system लेकिन हाइडरा के पास इस किसम का कोई भी excretory system मुझूद नहीं होता तो उसकी फिर excretory system कहां से मुम्किन है general surface से simple process होता है कौन सा diffusion का कैसा process होता है diffusion का diffusion के जरिये जो उसकी body के waste materials है उसकी body का waste material है वो simple diffusion के जरिये आईसो ओस्मोटिक surrounding environment के अंदर आईसो ओस्मोटिक environment के अंदर अपनी body से जो waste material है उसको वो eliminate कर देता है उसको वो क्या कर देता है eliminate उसका आपने पढ़ाता है इसकी body layers होती है diploblastic के क्या है diploblastic के इसमें मीजोडर्म नहीं होती है एंडोडर्म और एक्टोडर्म होती है ठीक है तो यह अपने body cells के जरिये जो इसकी body में waste material होता है उनको कहां पर remove कर देता है simple diffusion के process के जरिये आईसो ओस्मोटिक environment में आईसो ओस्मोटिक क्यों कह रहे है क्योंके बाहिर हाइपोटॉनिक fresh water is always हाइपोटॉनिक fresh water is always और आपने animals की खसूसियात पढ़ी ऐसे जानदार जो अपनी body को external environment के मताबिक धाल ले उन्हें क्या कहते हैं Osmo confirmers या Osmo regulators Osmo confirmers Osmo confirmers इसका मतलब यह Osmo confirmers है इक्वेटिक है पानी में रहता है और आईसो ओस्मोटिक surrounding में रहता है अपनी body का environment आईसो ओस्मोटिक बाहर की तरह रखता है लेकिन वेस्ट मेटीरियल निकालने के लिए यह सिंपल फेनोमेना यूज़ करता है इसके पास कोई एक्सक्रेट्री और्गन नहीं है यह बात क्लेर होगई चलेंज जी अब हम जहेँ वह नेक्स्ट एक्सक्रीशन देखते हैं इन प्लेन एरिया किसमें देखते हैं प्लेन एरिया में नेक्स है हमारे पास एक्सक्रीशन इन प्लेन एरिया अगर प्लेन एरिया की क्रेक्टरिस्टिक्स की बात करें तो हम कहते हैं प्लेन एरिया क्या है फ्लैट वर्म है क्या है फ्लैट वर्म है ठीक है और इसका फाइलम हमरे पास क्या है प्लैटी हेलमेंथिस ठीक है प्लेहलमेंथिस भी पढ़ते हैं जिसका फाइलम नेम है ठीक है अब फ्लैट वर्म है आप सबने जय est 소 испig regeneration तो अच्छे देखी हूई है हमारे पास जय तो excretory system का concept start होता है वो इसी से start होता है planaria के excretory system से start होता है ठीक है तो excretory system of planaria is very tubular, कैसा है, tubular है, tubular mean branched है, बड़ी नालियां है उसमें, ठीक है, और याद रखना, ऐसा tubular system है, which has no internal opening, no internal, अंदर वाली side पे body में कहीं भी उस system की opening नहीं है, closed tubes हैं, क्या है, closed tubular system है, क्या है, closed, which has no internal, जिसकी कोई अंदर opening, उसको हम नाम देते हैं, that is called proto nephridia, या अगर singular है तो proto nephridium, क्या कहते हैं, proto nephridium, क्या कहते हैं, पिटे ये असल में, ये थोड़ा सा आगे जाके, higher animals में जब हम जाएंगे, evolution कराते जाएंगे, तो ये ही proto nephridium किसमे convert हो जाएगी, nephron में, असल में, ये nephron की pioneer form है, जब nephron बनना शुरू हुई, तो direct nephron नहीं बनी, evolution हुई है उसमें, तो पहले क्या थी वो, proto nephridium, क्या थी, proto nephridium, proto nephridium है, फिर nephridia आएगा, ठीक है, meta nephridia आएगा, फिर उसके बाद जाके, कही नफरोन बगर आएगी, ठीक है, अब हम देखें, तो हम कहते हैं कि इसका जो system, excretory system, वो तो very very branched है, वो तो very very branched है, ठीक है, और, a number of branches है, उसकी वहाँ पर क्या है, उसकी body में, और ऐसी branches है, जो आगे से open है, closed है, closed branches है, क्या है, closed branches है, ठीक है, इसका मतलब यह हुआ, closed किस side से है, बाहर की जानिब से, अंदर की जानिब से, क्या वो body के अंदर किसी भी जगा पे open अप नहीं होता, बाडी में, अंदर वाली side पे कहीं भी open नहीं होता, लेकिन outside the body, इन नालियों के, इन tubes के, बाहर वाली side पे, उसकी skin के करीब pores जरूर है उनके pores, उन pores को हम नाम देते हैं, these pores are called nephridium pores, तो बैटे, proto nephridium है, closed tubular system है, close का मतलब यह नहीं है, कहीं पे opening नहीं है, अपनिंग है, लेकिन internal opening नहीं है, internal opening बाडी में नहीं खुलेगा, लेकिन outside the body जरूर open होगा, outside the body जिस structure के तरूर open होगा, वो pores हैं, उन pores को हम कहते हैं, these pores are called nephridium pores, these pores are called, अगर बिटे अगर इसका structure अगर हम जूम करके देखें, बड़ा करके देखें, तो हमें उसके उपर, अगर हम बिटे इसके structure को यहां से जूम करके देखें, तो हमें उसके structure के अंदर इस किसम के वक्फे वक्फे से ऐसे cells नजर आते हैं, ठीक है कि हमने कहा कि इसका जो system है very cellular system है किसा system है tubular और अंदर वाली side से ये bandhı अंदर वाली side से ये बंद है लेकिन बाहर वाली side पर ज़रोर open होता है और किस पोर के थू प्रीडियो पोर के थूख अब इसका जो ट्यूबर सिस्टम अंदर वाली side से closed है तो हर ट्यूब के एंड में एक कैप लाइक structure एक ठीक है वो structure जहां पर बंद हो रहा है ऐसे लगता है जैसे कैप रखी हुए टोपी बनाई हुए वहाँ पर ठीक है अब उस कैप को अगर हम study करें तो हम कहते हैं वो कैप लाइक structure असल में उसके flame cell है क्या है flame cell क्या है flame cell अब इस flame को flame cell क्यूं कहते हैं यह इसको flame cell क्यूं कहते है flame तो असल में कहते हैं शोले को और जब इनकी working हो रही होती है जब यह काम कर रहे होते हैं तो यह हमें कैसे नज़र आते हैं flickering flame की तरह कैसे नदर आते हैं flickering flame किसे कहते हैं जब कोई शोला जल रहा हो तो वो कभी ज्यादा हो रहा हो तै कभी कम हो रहा हो तै इसलिए हम उसको flickering flame कहते हैं तो यह flickering flame की तरह कब नजर आता है जब यह work कर रहा हूँ जब यह work कर रहा हूँ असल में यह flame cell है cell है तो इसका nucleus भी होगा इसका है इप इसमें sa çıkubazm भी होगा होगा यह नहीं होगा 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 है और एक नहीं चीज इसके उपास किया होती है इसके पास इसकी बॉड़ी के उपर 새ीले लगेवे होते हैं क्या लगे लगे हॹसे हैं ऑन craft काफी सारे सीलिया है तो जब वो मूव करते हैं तो स्पूटम को बाहर निकालते हैं बल्गम को बाहर निकलवाते हैं इसी तरह इसके फ्लेम सेल के अंदर जो सीलिया है क्या है जब वो बीट करते हैं जब वो मूव करते हैं जब वो मूव कर रहे होते हैं तो हमें ऐसे लग रहे होते हैं और यह शोले की तरह जाल रहा है इसलिए हम इसको फ्लेम सेल का नाम देते हैं अब बैटे यह तो हर जगा पर जहां जहां पर ओपनिंग क्लोज हुई है अंदर वाली साइड पे वहां पे एंड पे कैप सेल्स हैं उन सेल्स का क्या नाम है अब इसके बाडी के अंदर जो करेंगे तो यह इंटरस्टीशियल फ्ल्यूड को प्रोपैल करेंगे इंटरस्टीशियल फ्ल्यूड को प्रोपैल करेंगे अपने ट्यूबलर सिस्टम के अंदर किसमें प्रोपैल करेंगे अपने टिब्यूलर सिस्टम यह इनका नीचे टिब्यूलर सिस्टम है यह इनका क जो चीजे वो शिफ्ट हो जाती होती हैं उनकी एक्सक्रीटरी डक्ट के अंदर किसमें शिफ्ट हो जाती है एक्सक्रीटरी डक्ट के अंदर किसमें शिफ्ट हो जाती है एक्सक्रीटरी डक्ट अब वो जो एक्सक्रीटरी डक्ट है वो वेस्ट मेटीरियल को लेके बॉड़ के बाहर open होगी तो इसकी body के बाहर हमें सेंक्डो पोर्स मिलेंगे जो के पोर्स क्या कहलाते हैं यही excretory duct open outside यह excretory duct बाहर की जानिब open हो जाती है और किस opening के थूपन होती है उसे क्या कहते हैं नेफरीडियो और क्या कहते हैं इस आल आफ यह एक्सक्रीशन इन यह प्लेणब यह प्लेड एरिया के बारे में हमने कहा यह फ्लैट वर्म है प्लेटी हीलमान्थस फैमिली से फवाइलम से बिलॉंंग करता है एक्सक्रीट्री इस के पास वैरी ट्यूबलर ब्रांच्ड और ऐसी ब्रांच यह और जहां से internal opening होनी थी, वहां पे covering है, capsule है, बंद है, उन cells का नाम हमने रखा कि वो cells क्या है, flame cells है, flame cells को flame cell क्यों कहते हैं, वो how पर offer करते हैं, तो फ्लेकरिंग flame की तरह लग रहे होते हैं, metric economy flame की तरह क्या चीज़ बनाती है, उनमें क्या लगे होते हैं, सीलिया वो सीलिया जब बीट करते हैं तो अपने अंदर किसको पुल कराते हैं इंटस्टीशियल फ्लियूड को कहां पर पुल करा लेते हैं अपने ट्यूबिलर सिस्टम में फिर उनके ट्यूबिलर सिस्टम में जो भी इंटस्टीशियल फ्लियूड आया वो सारे का सारा बॉ fresh water में जो है वो material को क्या कर देगी excrete out कर देगी क्या कर देगी excrete out कर देगी यह बात clear हो गई reading कर लेते हैं excretion in hydra hydra anidarian does not have specialized excretory structure in it waste product simply diffuse into the isoosmotic surrounding फिर excretion in plain area plain area the animals of the group of flatworm have the simple tubular excretory system called proton infridium सबसे सस्था त्रीं सिंपल त्रीं सादा त्रीं सिस्टम में इसके अंदर अप्रोटो नेफरीडियम इस नेट वर्क of closed tubes without internal opening अंदर वाली साइड पे opening नहीं है tubular system is spread throughout the body सारी body में tubular system and branches हैं और जहां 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 पे उसकी branches है वो branches आगे से क्या हो रही हैं बंद हो रही है kept these branches are kept by the cellular setup उस जहां पे branch end होती है वहां पे एक cell लगा दिया गया उस cell का नाम termed as flame cell each flame cell has a tuft of cilia हर flame cell के उपर cilia का इगुच्छा है whose beating जब वो beat करते तो प्रोट पहल दा interstitial fluid into the tubular system अब ब्रैकेट में लिखता है the beating of cilia looks like a flickering flame therefore these cells are termed as अच्छा the tubular system is drained into the excretory duct tubular system उसका excretory duct में जाके drain हो जाता है गिर जाता है open हो जाता है which opens to the exterior through the several nephridio pores सिर्फ एक की nephridio pore नहीं है several nephridio pores उसकी body के उपर जहांसे उसकी excretory duct बाहर की जानिब खुल जाती है ठीक है चले fresh water flatworms excrete very dilute urine अब यहां पर उसने बताया है कि कौन कौन से जो फ्लैट वर्म है वो कहां कहां रहते हैं flatworm fresh water में भी रह सकता है saline water में भी रह सकता है different environments में अपने आपको adopt करा सकता है very dilute urine produce करते है very dilute urine क्यों produce करते है क्योंके mainly fresh water में रह रह रहा है mainly function in disposing the nitrogenous waste जब आइसो टॉनिक है उनको body से salts water excrete कराने की जरूरत नहीं होती they just excrete their nitrogenous waste they just excrete their nitrogenous waste clear यह नीचे डियाग्राम बनी हुई है इसको आपने अच्छे से जह वह flame cell की diagram ड्रा कर लेनी है short question भी आज़े तब भी flame cell की diagram आप ड्रा करोगे अगर आपको कोई question है तो आप comment section में पूछ सकते हो thank you, Allah Hafiz